सुजुकी ने बना दी यह कमाल की इलेक्टिक कार जिसे वेन कहना भी गलत नहीं होगा यह एक फूली इलेक्टिक कार है जिसको आप चार्ज करके आसानी के साथ चला पाएंगे इस कार को नाम दिया सुजुकी एर ट्राइजर इलेक्टिक कार आज की चोटे से वीडियो के अंदर जानेंगे इस कार की क्या रहेगी कीमत क्या रहेगी इसकी टोप स्पीट चार्जिंग होने में कितना टाइम लगेगा एक बार फूल चार्ज करने पर आप इसे कितना किलोमेटर तक चला पाएंगे और इस कार के अंदर गवर्मेंट कितनी सबसिडी देगी यह वीडियो कम्प्लीट देखने के बाद सुजुकी एर ट्राइजर के बारे में आपको और कहीं वीडियो नहीं देखना पड़ेगा बिना किसी देरी के चलिए शूरू करते डीजाइन के साथ सुरू करे तो इसका डीजाइन वेन पर आदारित बनाए गया है जिसके फ्रंट में LED हेट लेंप लाइट भे आपको देखने के लिए मिल जाएगी गाड़ी के अंदर 6-8 लोगों के बेटने की जगा रखी गई है सुजू की एर ट्राइजर के अंदर आपको दो दर्वाजे देखने के लिए मिलेंगी जो की सटर की तरह खुलते हैं लेकिन इन दर्वाजे को आप फिंगर प्रिंट के माध्यम से ही खोल पाएंगी इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर सीटो को एकजस्मेंट करने का या रोटेट करने का ओप्शन भी आपको मिलेगा या कहें इस गाड़ी के अंदर एडवांस टेकनोलोजी का इस्तमाल किया गया है बेटरी के बारें बात करें तो सुझी की एट राइजर के अंदर लिटियम आईयन बेटरी का प्रियोग किया गया है जिसकी वोरंटी कमपनी टू एर की देती है चार्जिंग टाइम की बात करें तो चार गंटे से लगा के छे गंटे के अंदर फूल चार्ज भी कर पाएगे टोपस्पीट की बात करें तो 80 किलोमेटर परती गंटे के हिसाब से इसकी टोपस्पीट रखी गई है सूजू की एट राइजर एक बार फूल चार्ज होकर 200 किलोमेटर तक चलाई जा सकती है ये थी इस कार के बारे में सामान्य इस्पेशिक एशर अब जानते इसकी क्या कीमत रहेगी और ये इंडिया के अंदर कब तक लौँच हो सकती है प्राइस की बात करें तो कमपनी ने इसकी कीमत को लेकर अभी तक कोई खुलासा नहीं किया है इस कार की कितनी कीमत होनी चीए आप कमेंट करकर ज़रूर बता सकते हो लूंच देट की बात करें तो इस कार की लूंच देट को लेके भी अभी तक कोई अपडेट सामने नहीं आया है जैसे इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगा हम आपको सबसे पहले बताएंगे यह वीडियो कम्प्लीर देखने के लिए हरदरी की गेरा यूग के साथ आपका प्रेयम पुर्वक धन्यवाद